हमारा जो फर्स्ट पैटर्न है वो है कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर मीन्स ऑब्जेक्ट को किस तरह जावास्क्रिप्ट के अंदर कंस्ट्रक्ट किया जाता है, कौन कौन से मेथड है कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के। तो अब देखते हैं, सबसे पहले जो हमारे पास मेथड है, आप ऑब्जेक्ट ऐसे कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। आप कहते हैं जी const person is equals to this, your object is constructed. एक ये तरीका है हमारे पास। सेकंड वे है हमारे पास person is equals to object dot create object dot prototype. ये सेकंड वे है हमारे पास। कॉन्स्ट, इसका वेरिएबल का नाम चेंज करते हैं, person two, person three is equals to new object. ये हमारे पास तीन डिफरेंट तरीके हैं, मेथड हैं जावास्क्रिप्ट के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के। ठीक है जी। फर्स्ट आप जस्ट सिंपल, जैसे हमने जेसन नोटेशन देखी थी हमने जावास्क्रिप्ट के बेसिक लेक्चर्स में, वो आपके पास मेथड है। दूसरा, आप जावास्क्रिप्ट का एक अपना, एक अपनी क्लास है ऑब्जेक्ट, उसको डॉट क्रिएट करें और उसके अंदर उसी ऑब्जेक्ट की तमाम प्रोटोटाइप्स पास कर दें। या हम प्रोटोटाइप पैटर्न पे आएंगे तो प्रोटोटाइप को हम डिटेल में देखेंगे कि क्या है प्रोटोटाइप। और थर्ड है हमारे पास, आपने न्यू ऑब्जेक्ट कर लिया। अब इनमें ऑब्जेक्ट क्रिएशन के बाद वैल्यूज असाइन करने के कौन-कौन से तरीके हैं वो भी अब आपको दिखाते हैं। फर्स्ट, मैं अभी तो ये एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, नथिंग, इसमें कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं। ठीक है, इसकी प्रॉपर्टीज़ आप किस तरह डिफाइन कर सकते हैं। तो ये हमारे पास ऑलमोस्ट, चार फोर वेज तो होंगे, फर्दर देखते हैं हम डिटेल में, आपको आइडिया हो जाएगा। Person dot first name is equals to, हमने लिख दिया जी अली। ये हमारे पास एक तरीका है। आप क्या करें, आप कोई भी जो भी आपने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है उसके आगे उसकी प्रॉपर्टी का नाम लिख दें। You can write like this. एक और प्रॉपर्टी मैं क्रिएट करता हूँ, मैं एक और तरीके से उस प्रॉपर्टी को मैं क्रिएट करूँगा। चलिए पहले हम इसे कंसोल करते हैं, कंसोल डॉट लॉग पर्सन। तो ये मैं क्योंकि इंटेलीजे यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें आप डायरेक्टली जे एस जो फाइल है रन कर सकते हैं, वरना आपको क्या तरीका करना पड़ेगा, वही जैसे हम पहले करते हैं कि एच टी एम एल का टैग लिख के, एच टी एम एल बना के उसके अंदर स्क्रिप्ट का टैग लिख के आप ये काम कर सकते हैं। But I am using IntelliJ, तो ये डायरेक्टली रन हो जाती है J S file. So you can see ये इसका फर्स्ट नेम आ गया। अब मैं कहता हूँ जी एक और जो सेकंड वे है इसकी, इसकी प्रॉपर्टी डिफाइन करने का, वो मैं यूज़ करता हूँ। दूसरी प्रॉपर्टी मैं इस तरह डिफाइन नहीं करूँगा, मैं कहता हूँ जी मैं पर्सन सब स्क्रिप्ट जैसे आप वो अरे में आपने देखा था, ठीक है। तो ये चीज़ हम क्या करेंगे यहाँ पे कहेंगे जी last name is equals to जी इमरान दे दिया। अब आप इसको दोबारा रन करें तो देखिए इस ऑब्जेक्ट की दूसरी प्रॉपर्टी सेट हो गई है और मैंने एक और तरीके से ये प्रॉपर्टी सेट की है। तीसरा जो मेरे पास वे है वो है थोड़ा सा लंबा वे है, उसको हम देखते हैं। ऑब्जेक्ट डॉट डिफाइन प्रॉपर्टी, अब आपने ऑब्जेक्ट का नाम देना है, फॉर एग्जांपल ऑब्जेक्ट का अभी जो हम काम करें पर्सन, कोमा आपने प्रॉपर्टी देनी है, हम कहते हैं जी एज। उसके बाद आपने क्या करना है, ये चीज़ इसको प्रॉपर्टी दे देनी है। इसमें क्या कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ आती हैं वो हम देखते हैं। वैल्यू है एक, जो भी आप इसकी वैल्यू सेट करेंगे, वैल्यू हम कहते हैं जी एज इसकी कर दें थर्टी, ठीक है। अभी मैं सिर्फ इतना करता हूँ, फिर इसकी फ-, तीन और प्रॉपर्टीज़ हैं उसको हम देखेंगे कि वो प्रॉपर्टीज़ क्या है। देखिए हम एक चीज़ नोट करें, सॉरी हमारे पास property must be an object, what I am missing here, some key मैंने ऑब्जेक्ट दिया है, उसके बाद की दे दी हमने, and then what I need to D write, इसकी दूसरी प्रॉपर्टी भी मैं लिखता हूँ यहाँ पे, राइटेबल इसकी प्रॉपर्टी, अभी इस, इनको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। True comma enumerable true, configurable true. I think इसकी ये, ये प्रॉपर्टी हम देखते हैं। Any issue here? Property description must be an object. What, what is happening here? Define property, not properties, sorry. Define property. ये, ये फंक्शन डिफाइन प्रॉपर्टीज नहीं, डिफाइन प्रॉपर्टी है। एंड, uh, let me, ठीक है, ये आ गया हमारे पास वैल्यू दिस, लेकिन आपने नोट किया होगा उसने एज यहाँ प्रिंट नहीं की क्योंकि हम इसकी चा-, चार और प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमें डिफाइन करनी पड़ती है जिनकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू फॉल्स है, वो यही वाली है। अगर मैं इसे कहता हूँ, अ, वन बाय वन देखते हैं सारी प्रॉपर्टीज़ और क्या उनके बेनिफिट्स क्या हैं। अगर मैं कहता हूँ जी इन्यूमरेबल ट्रू, तो ये इन्यूमरेट आ जाएगा इसमें, यानी इन्यूमरेबल का ट्रू का मतलब है कि जब भी कोई इन्यूमरेट करेगा इसको लूप के ज़रिए, यानी ये जो, ये जो इसकी डिफ़ॉल्ट फीचर है, जब भी आप कोई कंसोल डॉट लॉग करते हैं तो ये इसको इन्यूमरेट करके हर प्रॉपर्टी प्रिंट करता है। और अगर आप इन्यूमरेबल फॉल्स कर देंगे तो आपकी वो वाली प्रॉपर्टी कभी भी उस आइट्रेशन के अंदर नहीं आएगी, इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट उसकी फॉल्स होती है तो आपको प्रिंट नहीं होता। यानी अगर आप यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे तो ये देखें राइट। तो मैं इसको ट्रू करता हूँ। सेकंड देखें क्या है इसकी प्रॉपर्टी। सेकंड प्रॉपर्टी है राइटेबल। राइटेबल मैं इसको कर देता हूँ फॉल्स। अब देखिए क्या होगा। राइटेबल फॉल्स करते हैं और इसका ये मतलब है कि आप इसके अंदर, यानी इसकी एज थर्टी है ना, तो मैं ये कहता हूँ जी person dot age is equals to sixty seven करें और देखते हैं ये प्रिंट क्या करता है। आपकी एज ये थर्टी ही प्रिंट कर रहा है क्योंकि मैंने उसे कहा कि राइटेबल फॉल्स, जो एक बार वैल्यू दे दी वो चेंज मत करे। तो राइटेबल ट्रू करेंगे तो अब आपकी जो एज है वो सिक्सटी सेवन शो करेगा, राइट। ओके, नेक्स्ट है इन्यूमरेबल, नेक्स्ट हमारे पास कॉन्फ़िगरेबल। कॉन्फ़िगरेबल का ये मतलब है कि अगर आप कॉन्फ़िगरेबल ट्रू कर दें, कॉन्फ़िगरेबल फॉल्स कर देंगे तो आप इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को डिलीट नहीं कर सकते। डिलीट कैसे करते हैं वो भी आपको दिखाता हूँ। हम कहते हैं जी डिलीट ऑब्जेक्ट, इसमें कहते हैं पर्सन डॉट एज। मैंने ये डिलीट किया लेकिन वो डिलीट नहीं हुआ। लेकिन अगर मैं कहता हूँ कॉन्फ़िगरेबल ट्रू कर दूंगा, ये देखें अब एज आ रही है, तो आप पूरे ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को ही डिलीट कर सकते हैं। तो आपने जब भी इस मेथड से आपने ये चीज़ डिफाइन करनी है तो आपको बताना पड़ेगा कि आप इनमें से ये क्या काम करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा है थर्ड वे। एक और तरीका है, फोर्थ वे भी है हमारे पास, वो क्या है उसको हम देखते हैं। वो जो हम पहले स्टार्ट में गलती से टाइप कर दिया था, object dot define properties, that is properties, ठीक है जी, वो आपका प्रॉपर्टीज़ है। कैसे इसके अंदर ये काम होगा ये अब देखते हैं। ऑब्जेक्ट का नाम बताएं आप, पर्सन, फिर आपने करली ब्रेसेस, अब आप एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ को देने जा रहे हैं। यहाँ पे अब आपने हर प्रॉपर्टी को ये कर देना है। जैसे मैं यहाँ से ये करता हूँ, फर्स्ट प्रॉपर्टी है मेरी हाइट करते हैं, हाइट कर लें या हम चले जेंडर करते हैं। जेंडर मेरी प्रॉपर्टी है और मुझे अब इसके अंदर वैल्यूज़ देनी है, यही वाली वैल्यू, ये जो हमने लिखा है ना, तो ये आपको, ये आपको यहाँ डिफाइन करनी पड़ेगी। तो हम कहते हैं जी यहाँ पे gender male, configurable false, configure में मैं ये कहता हूँ राइटेबल फॉल्स, जो वैल्यू दे दी स्टार्ट टाइम पे वो दे दी। एग्जाम्पल है ये जस्ट फॉर। एक और प्रॉपर्टी हाइट, हाइट, और हाइट हम यहाँ पे कह देते हैं फॉर एग्जांपल 5.9, राइट, ठीक है। अब ये क्या होगा, आप देखें आपके पास इसकी फोर प्रॉपर्टी, फोर मेथड आपने कर लिया। अब इसके अंदर फर्स्ट नेम इस तरीके से किया है, लास्ट नेम हमने इस मेथड से किया है, उसके बाद एज हमने इस मेथड से किया है, फिर प्रॉपर्टीज हमने दो और प्रॉपर्टीज डिफाइन की हैं। Then we can run it, तो आप ये देख सकते हैं नीचे रिजल्ट में देखिए जी, ठीक है जी, first name, last name, age, gender, height, इनमें से आप जो भी प्रॉपर्टी जिसको भी एन्यूमरेबल फॉल्स कर देंगे वो वाली आपके पास प्रिंट में नहीं आएगी। वैसे ऑब्जेक्ट में एग्जिस्ट कर रही होगी बट वो प्रिंट में नहीं आएगी। उसका क्या तरीका है, जो प्रिंट में नहीं आ रही इसको अगर आप खुद से लिखेंगे, you can see this dot gender, ठीक है, तो आप ये लिख सकते हैं डायरेक्टली। यहाँ आपको आपके डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में नहीं आ रही लेकिन डायरेक्ट आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। ये देखें मेल लिखा आ रहा है। इन्यूमरेबल तब होता है जब आप कोई भी ऑब्जेक्ट कंसोल को पास करें या अगर आप इस पर लूप भी लगा के सारी वैल्यूज़ गेट करना चाहें तो वो फिर आपके स्किप कर देगा क्योंकि इन्यूमरेबल वो प्रॉपर्टी नहीं होगी। I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा कि किस किस तरह कौन कौन से मेथड है हमारे प्रॉपर्टी डिफाइन करने के और कौन से मेथड है हम जो है कौन क्रिएट करने, ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के और प्रॉपर्टी डिफाइन करने के। एक और तरीका है यहाँ पे, एक और मेथड है, वो है हमारे पास क्लास का, क्योंकि जो हमारे पास मॉडर्न जितनी भी E S two thousand fifteen plus है वो सपोर्ट करते हैं, वो है क्लास का मेथड। क्लास कैसे यूज़ करते हैं, एग्जांपल मैं दे रहा हूँ, class for example car, car की क्लास बनाते हैं, ठीक है, या मैं एक एग्जांपल लेके चल रहे हैं, हम इसी को देखते हैं। तो मैं यहाँ पे पर्सन लेता हूँ ज़्यादा। तो अब हम यहाँ पे ये काम नहीं करेंगे, हम कहते हैं क्लास पर्सन कंस्ट्रक्टर, आप इसको बता दें, यहाँ कंस्ट्रक्टर बताना होगा आपको। तो हम यहाँ पे कहते हैं जी first name comma last name comma gender, ये चले हम इसको ये बता देते हैं, राइट। ये इसका कंस्ट्रक्टर है। अब इसकी वैल्यूज़ कैसे सेट करेंगे, this dot first name is equals to first name, यानी ये जो फर्स्ट नेम है उस ऑब्जेक्ट का होगा और ये वाला जो उसको पास किया जाएगा वैल्यू, ठीक है, pass by value, pass by reference, मुझे उसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। This dot last name is equals to last name, this dot gender is equals to gender, right. तो अब मैं इसका एक मेथड लिखता हूँ कोई भी इसको प्रिंट करने के लिए। फॉर एग्जांपल हम इसको कहते हैं टू स्ट्रिंग, कोई भी मेथड आप लिख सकते हैं, मैंने इसको कह दिया टू स्ट्रिंग। तो हम कहते हैं जी रिटर्न करें, रिटर्न करें this dot first name, this dot first name plus string this dot last name plus this one, या हम प्लस कहते हैं जी स्पेस और हम कहते हैं जी जेंडर, This dot gender sorry this dot gender तो हम ये कहेंगे जो भी नाम है इज़ वट एवर नेम ये प्रिंट करेगा। तो देखते हैं हम कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो इसका तरीका ये होगा वेरिएबल क्योंकि ये क्लास यूज़ कर रहे हैं तो हम चले कॉन्स्ट ही ले लेते हैं। कॉन्स्ट या लेट जो भी है। Const person is equals to new person अब इसमें आपको सब नाम देने पड़ेंगे। अली, इमरान, मेल राइट तो now I say person dot to string तो ये रिटर्न कर रहा है तो इसको मैं कंसोल में लिखूँगा। Console dot log person dot to string तो इसको अब रन करते हैं right click run Ali Imran is male right आपने देखा कि अब ये आप क्लास के ज़रिए भी ये काम कर सकते हैं। तो ये जितना आप यानी जावास्क्रिप्ट में कोड बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। जैसे ही नई चीज़ें, नई न्यू जो एडवांस फीचर आप यूज़ करते हैं तो कोड आपको कम करना पड़ेगा। इसी तरह फ्रेमवर्क्स आपका कोड और कम कर देते हैं, जैसे रिएक्ट है एंगुलर है व्यू जेएस है। तो ये हमारा जो बेसिक लेक्चर था क्रिएशन का किस तरह हम क्रिएट कर सकते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट को आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं।